है नव्श्ार दोगोर्टवय दोफ्टो आपका स्वागत थे हैं हमारे अपने इूटुब चैनल एंद्बीन टेस्टे में मैं आपके सामे के ज्यादा कर सकते हैं से ठीक हैं अब अंडों में हम नाइब की सायता से कट कर निसान लगाएंगे इस परकारे से अंदर दो चुटकी लगभग नमक और दो चुटकी के लगभग कास्मेरी लाल मिर्च पॉडर टीक है इसको इस पकार से हम लोग अंडों के ऊपर चोट कर देंगे चमच के साथ चला देंगे अब चले दो से इसको फ्राइ करते हैं फ्राइ करने के लिए हम लोग पैन में लोग दो डाल देंगे और जब ऑयल गर्म हो जायागा तब इस प्रकार से रे अंडव को ड़ा देंगे और द्रयादार विलकुर इस प्रकार से चला दे जाएंगे अंड़ कर लिक्त ताकर चारों होग अट्फराई यह दोश्तों चलिए से अधे प्रपास से देखे दोस्तों अब हमारी यूटीब चैनलों को पहली बाद देखे सब्सक्राइक करें करें और शेयर भी करें अपने दोस्तों को अब इसी कडाई में हम लोग दो से तीन चमश ओयल और एड़ कर देंगे उसके बाद फिर लोग एक तेजपत्ता को तोड़कर डाल दिया है देख सकते हैं उसके अधकुछ खड़े गरम मसाले देख सकते हैं एक बड़ी नाची, दो छोटी नाची, खड़ा जीरा दो लॉंग और चार काली मिर्च भी है इसमें खड़े अब इसको हम लोग चमश से चला देंगे और इसे हलका सा रोश ठोने देंगे उसके बाद फिर हम लोग एक दाल चेनी का टुकरा भी इसमें डाल देंगे और इसे थासा हम लोग रोश ठोने देंगे रोश जब हो जाए दोस्तों तब उसमें हम लोग एक मीडियम से आज का प्याज हम लोग बिल्कुल बारी कटा हुआ डाल देंगे और इसे भी हम लोग चलाएंगे जब वो कलर्चेंज हो जाएगा प्याज का उसके बाद हम लोग तीन चमछ लबक अधर गलस्यम का पेश दाल देंगे और इस पकार से चला देंगे चलाने के बाद इसे हम लोग तीन चार मेट के लिए से अपस पकार धक कर देंगे देख सकते हैं अब छली हम लोग धकन हटा करके फिर से मसालों को चला देते हैं यह हमारा फ्राई हो चुका था अब चलिए अब इसमें हम लोग एक बड़े स्याज का टमाटर की प्योरी बना की इसमें हम लोग डाल दिये हैं आप इसमें कुछ मसाला भी एड़ कर देंगे चलिए दोस्तों सबसे पहले देख सकते हैं आदा चमछ हल्दी पाउडर उसके बाद फिर इसमें हम लोग आधा चमछ कास्मेरी लाल मिर्च एड़ करेंगे और फिर श्वादा नोष्वार हम लोग इसमें नमक भी डाल देंगे डालने के बाद इसको हम लोग अच्छे परकार से मिक्स कर लेंगे और मिक्स करने के बाद में फिर इस पकार से हमने 3-4 हरे मिर्च को काटके डाल दिया है और चमट से चलाने के बाद में ंव धक देंगे 5 मिट में में लोग फिलेम पर से पकने देंगे बिच बिच में इसे अब चाहे तो चिक कर सकते हैं चला करके कि ये कडाई पे नाची पक रहा हो चलिए दोस्तों पांच मेट जैसा कि हो चुका है हमारा अब धकन हटा के हम लोग देखते देखेए ये देखे हमारा मसाला भुण चुका है पिनारों से तेल निकल रहा था इससे पता चलता कि बुण चुका था अब इसके टेस्ट को हम लोग और हम लोग इसमें तीन चमच काजू का पेस्ट डाल देंगे इससे इसका स्वाद बिल्कुल बढ़ जाता है और इसे भी हम लोग दो मिनिट तक लिए इसी पता से ढखकर पकने देंगे अगर आपके पास काजू का पेस्ट नहीं तो आप इससे स्किप कर सकते हैं बट इसका यूज करने से इसका टेस्ट बढ़ जाता है देखे दोस्तों हमारा मसाला बिल्कुल तयार हो गया है अब उसके बाद हमने जो अंडे बॉयल करके और फ्राइ करके रखे हैं उसको हम लोग किसी पकार से चला देंगे डाल करके और अपने आप सकता अनुशाइस में हम लोग पाणी डाल देंगे जितने पानी के आओ सकता आपको फिर पानी डालने के बाद में इसमें हम लोग इचमच गरम मसाला बिल्कुल इसके टेस्ट को इन्हेंस करने के लिए बढ़ाने के लिए डाल देते हैं और फिर इसके बाद खक करके मीडियम फिलम में बिल्कुल 2-3 मुनिट तक लिए प्रसे हम लोग इसे पकने के लिए छोड़ देते हैं जैसे कि दोस्तों देख सकते हैं कि टाइम हो चुका है अब फिर से हम लोग ढकन हटा करके देखते देखे ये देखे दोस्तों हमारा अंडा करी बिल्कुल तयार हो गया है सर्फ करने के लिए अब इसमें हम लोग लास्ट में इसके स्वाद को और बढ़ाने के लिए हम लोग धन्या पत्ति काट करके इस प्रकार से हम लोग डाल द की रेसिपी कैसी बनी वो भी ज़रू बताईएगा हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना हम ना भूले लाइक करे कॉमेंट करे सेर करे दोस्तों चलिए अब हम लोग इसे सर्व करते हैं यह देखे दोस्तों त्यार हो गया हमारा अंडे करी की रेसिपी अब चलिए इसको हम सब्सक्राइब कर लेते हैं तो तो फिर हम नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे किसी नई रेसिप के साथ में तब तक लिए नमस्कार